So, Hi everyone, कैसे हूँ आप सभी लोग आयोग आप लोग अच्छे होगे, मैं हूँ राहूल जे इस्वाल है, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल J.A.R.Dutorials में हम आस्त शुरुवात करने जा रहे हैं हमारा English Grammar Revision Series, जी हां दोस्तों English Grammar Revision Series की शुरुवात करेंगे, आज हमारा पहला लेक्चर है इस English Grammar Revision Series का और ये English Grammar Revision Series का पहला लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Figure of Speech की, तो Figure of Speech क्या होता है, इसके जितने भी टाइप के Figure of Speech जो एक यह उस्टाइटेड हो क्योंकि हमारे endgame series में हम बहुत साली चीज़े लेका रा गए हैं और यह भी जो वीडियो है हमारा यह भी जो हमने English grammar का चुरुआत किया यह भी हमारा endgame series का यह एक हिस्सा है जैसा मैंने आपसे promise किया था कि आखरी समय चल रहा है exams का इसलिए हमने इस series क नाम क्या रखा है endgame series तो यह आप लोग के लिए एक दम endgame जैसा होना है super hit होना है तो क्या आप लोग ready हो please comment करना चल यह शुरुआत करते हैं तो एक और चीज़ यह है दोस्तों कि आप जानते हो कि हमारा एक telegram और Instagram का group है तो Instagram का मेरा personal ID यह रहा वैसे JR Tutorials को official वाला भी है तो वो भी आप follow कर सकते हो लेकिन यह मेरा Instagram का personal ID जिसमें मैं ज्यादा active हूँ और ज्यादा लोगों को reply करता हूँ mentions आप लोग करते हो तो मैं remention करता हूँ और आप लोग के सवालों के जवाब भी देता हूँ तो अगर आपने मुझे follow नहीं किया है तो please मुझे इस ID पे ज जो important questions है जो important daily task है आप लोग के लिए चाहे आप कोईभी standard के हो भोड के हो हर एक को मैं दे रहा हूँ यहाँ तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफीश है तो please जाहिए फटा-फट से join कर लेना उसका link भी आपको description box में मिल जाएगा ठीक है चलिए और एक चीज तो already आप समझते हो कि English grammar का एक अलग से playlist हमने create कया और उसमें लगबग आप देखोगे तो 30 से ज़्यादा वीडियोस हमारे पास present है और वो 30 से ज़्यादा वीडियोस में आपको हर topic के वीडियोस देखने मिल जाएंगे इसलिए मैं आपको यह चीज बता रहो कि playlist में चेक क तो चलिए अभी time जादा वेश नहीं करेंगे आपको सीज़ा topic पे लेके राते हैं जो कि यह figure of speech तो figure of speech के अगर हमें बात कर यहाँ पे आप एक चीज़ समझ जाओ कि figure of speech का basic क्या मतलब क्या होता है कि figure of speech is a technique क्या technique है एक ऐसा टूल है जिसके वज़े से क्या होता है one deviates from the ordinary expression यानि कि हम ordinary expression create कर सकते हैं ताकि हम क्या produce कर पाए एक better linguistic effect create कर पाए यानि कि जब भी हम लोग बात करते हैं जब भी हम लोग conversation करते हैं तो कुछ हम लोग words बहुत different use करते हैं आपने देखा हो ना लगता है लेकिन वहीं कोई अंग्रेज English होता है तो उसके बातों से कुछ अलग जलग सुनाई देती है क्योंकि they are using some other kinds of words and words जो होता है एक speech को figure करता है that is nothing but the figure of speech इसका एक और definition exam में नहीं पूछता है just आपको मैं convenience के रिए बता रहा हूँ ताकि आपको उसका meaning भी बता जा और कुछ important figure of speech जो है वो हम लोग यहां से provide करेंगे तो सबसे पहला जो figure of speech आपको यहां पर नजर आएगा जिसका नाम है दोस्तो personification का मतलग क्या होता है इसका definition यह है कि when inanimate objects यानि कोई भी inanimate objects जो होता है या फिर कोई abstract ideas रहे यह जब बोला जाता है तो अगर वो ideas कोई person य यहां पर एक example मैंने लाया है, example है the flowers nodded, यह word दिख रहे है nodded, nodded का मतलब होता है mundi हिलाना, जैसे मैं आपको यहां पर mundi हिलाता हो लजर आ रहा हो, तो इसका मतलब होता है nod करना, mundi हिलाना, ना बोलते हो ना आप, आप बोलते हो खाना खाएगा, वो बोलेगा नहीं, ठीक का एक quality बता रहा है, तो अगर कोई भी चीज, कोई भी वस्तू, अगर human का quality बताती है, मतलब वो जो figure of speech है, वो क्या रहेगा, वो रहेगा आपका personification, clear है, समझ में आ रहा है, तो आपको कैसे identify करना है, समझ लो, आपको यह question दिया था exam में, और आपको पुछेगा, ऐसा personification है, ठीक है, समझ में आ गया, पहला personification क्या होता है, ओके, next बात करते हैं यहाँ पे, जो कि आपको दिखराएगा simili, ठीक है न, जो कि आपको simili नजर आ रहा है, तो simili का मतलब क्या होता है, it means likeness, likeness मतलब क्या होता है, जब कोई दो unlike things, मतलब कोई दो अलग-अलग चीज आता हो, ताकि और बहतरीन तरीके से आपको समझ भाएगा, कैसे, ध्यान लगा के देखो यहाँ पे, ठीक है, तो example आपको नजर आ रहा है, the soul was like star and dwelt apart, जो soul होता है, soul का मतलब क्या होता है दोस्तों, आत्मा, हमारे शरीर के अंदर आत्मा होती है, soul बोला जाता है, तो soul क्य है, was like star, वो एक star के जैसा है, तो actual में यह क्या किया जा रहा है, यह soul को यह star से दोस्तों compare किया जा रहा है, was like, क्योंकि कि किसका इस्तेमाल कर रहे है, like, तो हम लोग बोलते हैं, कि राहुल looks like शाहिद कपूर, ठीक है न, ऐसा लोग बोलते है, ठीक है, like, actually है नहीं वैसा, ठ अगर कोई भी दो अलग-अलग चीज़ है, क्योंकि soul जो है, यह जो soul है, आत्मा और यह जो star है, यह दोनों तो अलग-अलग चीज़े हैं, यह दोनों को compare किया जा रहा है, like word यूज करके, तो इसी लिए इस type के sentence में, जो name the figure of speech जो पूछेगा, उसको हम लोग क्या समझ में आ रहा है, बहुत simple है, देखो एको example है, the river flowed as silent as a night, अब river जो हो रहा है, कैसे, as silent, एक्दम शांत as night, तो हवा, याई सोरी, night जो है, वो शांत रहता है, लेकिन इससे compare किससे कर रहे हैं, नदी से, तो क्या ऐसा होता है कि तो उनों नहीं, तो compare किया जा रहा है, यह समझ में आ गया, तो यह था हमारा दूसरा figure of speech आज के लिए, अब बात करते हैं, जो third है हमारे आज के लिए, वैसे बहुत सारे लेकर आया हूँ, जो आपको, अगर आज आपने हमारा lecture पूरा का पूरा देख लिया, तो पूरा trust में दोस्तों, आपको कभी भी life में, figure of speech में तकलीफ नहीं होगा, English grammar में, कोई भी standard में चले जाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, अगला है repetition, नाम से पता चलना चाहिए, repetition मतलब कुछ words जो होंगे, वो repeat होंगे, तो definition क्या बोलता है, यहां पे अगर आप देखोगे, कि when words are repeated in a sentence, अगर कोई भी sentence में words जो है, वो बार- मतलब कुछ बोलने में अच्छा लगे, कुछ musical effect आ जाए, तो उस figure of speech को हम लोग क्या बोलते हैं, दोस्तो, उसको हम लोग बोलते हैं, repetition, क्या बोलते हैं, repetition बोलते हैं, example क्या है, देखो, a friend, a friend, all my wealth for a friend, मतलब, अरे मेरे दोस्त, मेरे दोस्त, पूरा पैसा तुमारे लिए हैं, मेरे दोस्त, तो हमने ये बोला, हिंदी में convert case के रिए अच्छा नहीं लग रहा है, सुनने में, लेकिन English में ये सुनने में अच्छा लगता है, तो यहाँ पे आपने देखा, कि यहाँ पे जो word है friend, यहाँ पे word है friend, यहाँ पे word है friend, यह तीन बार repeat हो रहा है, तो एक पानी, भी सकते हो कि है नहीं, अगर आप ऐसी जगहा पे चले जाओ, फर्स जाओगे, वहाँ पे समंदर ही समंदर, लेकिन फिर भी पानी नहीं भी पाऊँगे, तो यहाँ पे water, water and again water, these three are repeating, that's why it is called as the repetition, तो आप पहचान जाओगे, कि यह जो figure of speech है, इसको क्या बोलेंगे two or more words, यानि कि, जैसे यह repetition जो आपने उपर पड़ा, इसमें क्या था, दो words, तीन words, repeat हो रहे थे, एक ही sentence में, तो उसको repetition बोलते है, alliteration का मतलब क्या होता है, जब पहला letter, या फिर जो पहला word का sound रहता है, तो वो आगर repeat हो रहा है, आपको सुना ही दे रहा है, कि यह बार- मतलब sure होता है, शुक, शुक बोला ना मिले, SH मतलब शुक, यहाँ पे भी shivering का sure, और shock का sure, तो यहाँ पे आप देखो के sure, sure and sure, यह जो starting के words है, वो बार-बार repeat हो रहे है, तो इसका मतलब यह जो figure of speech आएगा, अगर आपको पहचानना होगा कि यह कौन सा figure of speech है, name the figure of speech का आ alliteration, ठीक है, क्या बोलेंगे इसको दोस्तों alliteration बोलेंगे, clear है समझ में आ गया, okay, आगे बढ़ते हैं, next, यहाँ पे आ जाएगा बहुत ही बेतरीन एक figure of speech आ रहा है, जिसका नामे दोस्तों metaphor, metaphor क्या होता है, यहाँ पे ध्यान से सुनो, here an implicit comparison is made between two unlike objects, यानि कि अगर दो अ pair कर रहें directly, जैसे कि like, so, as, use करके, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, metaphor बोलते हैं, यानि कि एक तरीके से implied simili, जैसा मैंने बहुते हैं, simply के जैसा है, sorry, simili जैसा है, लेकिन थोड़ा सा implied है, कैसे, देख़ए example में, Children's are the most beautiful flowers of the garden of humanity, क्या बोला है, कि जो बच्चे होते हैं, ये सबसे सुन्दर फूल होते हैं, पूरे humanity के garden में, सही बात है, येकि सबसे cute बच्चे ही होते हैं, यार, जो छोटे बच्चे होते हैं, पाँच साल के अंदर मले, इतने cute होते हैं, कि मन करता है कि खाली, मतलब आता होगा, तो आप भी ऐसे ही करते होंगे, तो यहाँ पर क्या किया गया है, ये कि children जो है, इस children को compare किया गया है, कि इस से beautiful flowers से, यानि कि कुछ ऐसे चीज़ से compare किया जा रहा है, जो बिल्कुल ही अलग है, ताकि उसको relate किया जा सके, और यहाँ पर humanity के बार में बता है, त इसका नाम है दोस्तों, inversion, inversion क्या होता है, यहाँ पर देखो, definition क्या बोलता है, the normal order of the words is suitably rearranged for the sake of emphasis or rhyme, यानि कि कुछ words जब हम लिखते हैं, हम लोग जब sentence form करते हैं, जब words लिखते हैं, तो उसका क्या होता है, एक pattern होता है, एक order होता है, normal order होता है, ठीके न, what is your name, name is what, ऐसा नहीं बोलूँगा, name my is Rahul, name my is Rahul, my name is Rahul बोलूँगा, तो कुछ order होता है, कुछ pattern होता है, तो अगर ऐसा हम लोग pattern को लिख रहे हैं, तो उसको हम लोग inversion बोलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पी लिखा example के तौर पर हाड वाला लेता हूँ, मैं easy नहीं आप लोग बोलते हैं, जादा तर ऐसा, तो often when I lie on my couch, मैंने क्या बोला यहाँ पर, when I lie on my couch, यानि मैं जब अपने couch पर बेठूँगा ना, कि when on my couch I lie, तो यहाँ पर थोड़ा सा बोड़ आपको गडबड नजर आ रहा है, तो आप समझ जाओगे कि यह क्या है, inversion है, उल्टा जो कि आपको नजर आ रहा है, exclamation, तो exclamation क्या है, it is the emotional expression of ideas or feeling in words, जैसे हम कभी emotional होते हैं, कभी excitement में आते हैं, कुछ words हम ऐसे use करते हैं, जैसे यहाँ पर example के तरफे, oh, what a wonderful is the rain, how wonderful is the rain, हम लोग बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं, yes, ऐसा हम लोग बोलते हैं, तो इस प्रकार के जो excitement में, या फिर sand होने पर, या फिर emotional expression के लिए जो words यूज किया जाता है, उस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, exclamation, तो कभी भी कोई sentence में, आपको oh, दिग गया, हुर्रे दिग गया, yes, दिग गया, मतलब ऐसा बोलते हैं, या omg, आपलो ऐसा, इस प्रकार के जो words होते ह है, या आपको अच्छे से याद रख लेना है, तो the idea of the rain being wonderful is convectly, effectively, ये आपको लिहान में रखना है, चलो, अगला बात करते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा, next, next क्या है, interrogation और rhetorical question, rhetorical question, या फिर interrogation का मतलब होता है, जब कोई सवाल-जवाब का session होता है, तो, तो अगर कोई question आपको पूछा जा रहा है, यानि कि अगर एक statement के जगापे, आपको कोई question पूछ रहा है, ठीके न, तो उस figure of speech को हम लोग क्या बोलेंगे, interrogation, जैसे हम लोग कहीं पर भी जाते हैं, तो हमसे interrogate किया जाता है, जैसे police custody में कोई लोग होती, तो उसको interrogate किया जात exclamation का भी ऐसा ही था, सबसे अच्छा तरीका है, यह जो exclamation मांग दिख रहा है आपको, इसको मतलब आगर दिया रहेगा, तो यह exclamation आजाएगा, figure of speech यहाँ पर question मांग दिया है, समझा न, कि यह rhetorical question है, या फिर interrogation question है, ठीके, am I brothers friend, यहाँ पर बोला है, क्या मैं आपके ब्र बहुत important है, बहुत confused करता है लोगों को, लेकिन simple है देखो, पन इसे play on words having similarity of sound, यानि कि अगर कुछ sounds जो है, वो similar होते हैं, लेकिन इस sound के अंदर न, कुछ opposite word भी छुपे होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगी, तो words, ups and downs, has two meaning, namely, एक तो directional moment है, और difficulties and problem है, मतलब अगर कोई भी words में न, दो तरफा होता है, जैसे कि मैं बोलूँगा कि मेरी जिंदगी में बहुत उतार चड़ा हो रहें, टीक है, तो उतार चड़ा हो रहें, तो मैं क्या बोलूँगा, कि आरे मैं उपर जा रहो, मैं नीचे जा रहो, इससा भी बोल सकता हो, यादा उतार इसके अलग-अलग मीनिंग होते हैं, समझ में आ गया, ओके, आगे बढ़ते हैं, लास्ट हमारा जो figure of speech है, जिसका नाम है oxymoron, बहुत important, बहुत uni, ठीक है, लोग नहीं जान पाते हैं इसको, तो इसका नाम है oxymoron, क्या है, oxymoron is a figure of speech, in which two opposite ideas, इसमें opposite ideas होते हैं, इसमें opposite opposite ideas आजेंगे, जैसे example है, this is nothing but living death, यह को underline किया हुआ है, living death, यानि जिन्दा भी रेने की बात कर रहा है, death की भी बात कर रहा है, तो living death, यह दो words एक साथ आ रहे हैं, तो कैसे हो सकता है, तो दो opposite words एक साथ जूड़े रहते हैं, तो उसको हमने क्या बोलेंगे, कि यह जो sentence है यह oxymoron है, ठीक है ना, तो समझ में आ गया होगा आपको बहुत अच्छी तरीके से, तो यह थे total हमारे आज के 10 से 12, most important, name the figure of speech, जो उसमें से 1 या 2 तो आपके exam में पूछते हैं, चाहे आप कोई भी standard के हो, खास कर board वाले students यह सब चीज को बहुत अच्छी से prepare कर लेना, आ आप 12 वी के student हो, चाहे दस वी के हो, चाहे आप science के हो, commerce के हो, कोई भी हो, 10th के तो English grammar एक ही होता है, तो उसमें तो आते ही आते हैं, चाहे आप 7 वी, 8 वी, 9 वी के हो, उसमें भी आपको name the figure of speech देखने मिल जाता है, तो यह जितने भी मैंने कराया से भी तरा भी देख लो, तो ऐसे कई सारे important tenses के topic बच्चे हुए है, ठीक है, writing skills तो हमने provide किया, लेकिन फिर भी हम लोग और भी writing skills के topic हम आपको provide करेंगे, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना, आपके राहूल सर है, जैया डूटोरियल का आपके लिए platform है, तो किस बात के चिंता आपके राहू जैया जरूर से करना, अपने सारे friends and relatives को हो सकता है, लोगों को पताना चले, ये वीडियो के बारे में बहुत useful वीडियो है, तो please share to the maximum people, हर student का बच्चा, हर standard का student, ये वीडियो helpful सावित हो सकता है, उसके लिए तो please share to the maximum people, first time हमारे चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को subscribe ने क connect हो जाओ, ठीक है, तो जल्दी मिलेंगे हमारे new वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए, thank you and goodbye.